और इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, क्रिकेट वर्ल्ड कप से बड़ी खबर, वर्ल्ड कप दो हज़ार पंद्रह में पहला उलटफेर हुआ है। आयरलैंड की टीम ने वेस्ट इंडीज को चार विकेट से हरा दिया है। दो बार वर्ल्ड कप जीतने वाली वेस्ट इंडीज की टीम को आयरलैंड ने इस वर्ल्ड कप के पहले ही मैच में मात दे दी है। वेस्ट इंडीज ने पहले बल्लेबाजी करते हुए तीन सौ चार रन का बड़ा स्कोर बनाया, लेकिन आयरलैंड ने इस स्कोर को भी बौना साबित कर दिया। आयरलैंड की तरफ से स्टर्लिंग ने सबसे ज्यादा बयानवे रन बनाए। इसके अलावा जॉयस और नील ओब्रायन ने भी हाफ सेंचुरी बनाई। तो ये बड़ा उलटफेर हुआ है वर्ल्ड कप में, जहां आयरलैंड जैसी अंडरडॉग टीम ने वेस्ट इंडीज जैसी मजबूत टीम को हराया है। और वर्ल्ड कप दो हज़ार पंद्रह का पहला उलटफेर ये कहा जा सकता है। वेस्ट इंडीज जिसको कि मजबूत टीम माना जाता है, लेकिन आयरलैंड ने यहां पर जबरदस्त शिकस्त दी है वेस्ट इंडीज को और इसे इस वर्ल्ड कप के बड़े उलटफेर के तौर पर देखा जा रहा है, क्योंकि आयरलैंड ने वेस्ट इंडीज को चार विकेट से हराया है। दो बार वर्ल्ड कप जीतने वाली वेस्ट इंडीज की टीम है, लेकिन आयरलैंड ने इस मैच में मात दे दी है वर्ल्ड कप वेस्ट इंडीज की टीम को। हमारे साथ इस वक्त हमारे क्रिकेट एक्सपर्ट चेतन शर्मा जुड़ गए। चेतन, इतने इतना बड़ा उलटफेर इसे कहा जा सकता है, आयरलैंड जैसी अंडरडॉग टीम वेस्ट इंडीज को हरा दिया, आपने एक्सपेक्ट किया था कि इस तरह का उलटफेर हो सकता है?
बिल्कुल नहीं मीनाक्षी, अगर आप सच माने, अगर आप <clears throat> पांचों मैच के ऊपर नजर डालें पहले दिन से जब से मैचेस शुरू हुए हैं वर्ल्ड कप के, जिस टीम ने पहले बैटिंग की है तीन सौ रन बनाए हैं उन्होंने और मैचेस जीते हैं। तीन सौ रन बनने के बाद, वो भी आयरलैंड के खिलाफ वेस्ट इंडीज के तीन सौ चार के बाद, मतलब आप सोच नहीं सकते कि आयरलैंड जैसी टीम जो आज तक मतलब रेगुलर एक दिवसीय मैचेस नहीं खेलती, वो वेस्ट इंडीज को हरा देगी। हर समय वर्ल्ड कप में एक उलटफेर जरूर होता है, एक अपसेट जरूर होता है, वो हर ग्रुप से एक अपसेट जरूर होगा, ये उम्मीद की जाती है और ये अपसेट हो गया। तो एज ए कहते हैं ना भारतीय, मैं तो बहुत खुश हूँ कि अपसेट होना था, वेस्ट इंडीज के खिलाफ अपसेट हो गया, क्योंकि कहीं ना कहीं हर समय आप देखते हैं कि ऐसा होता है कि आपको समझ नहीं आती, एक टीम बिल्कुल वर्ल्ड कप से बाहर हो जाती है। दो हज़ार सात में भारतीय टीम के साथ हुआ था जब बांग्लादेश ने भारतीय टीम को हराया था, तो बहुत बड़ा उलटफेर है मीनाक्षी।
जी। और यहाँ पर बात की जाए तो छियालीसवें ओवर में ये जीत दर्ज कर ली, और अब आप किस तरह से देखते हैं, वेस्ट इंडीज ने बहुत बुरा खेला या आयरलैंड बहुत अच्छा खेली?
नहीं, हमें पूरा क्रेडिट आयरलैंड को देना होगा। आयरलैंड में प्रोफेशनल क्रिकेट बहुत सदियों से प्रोफेशनल क्रिकेट खेली जाती है, हमारे समय से प्रोफेशनल क्रिकेट खेल रहे हैं, उनके पास बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं। इवन इंग्लैंड के कुछ खिलाड़ी जो इंग्लैंड के लिए नहीं खेल पाते वो जाकर आयरलैंड की तरफ से उन देश को रिप्रेजेंट करते हैं। तो उनके पास प्लेयर्स हैं, लेकिन इतने नामी गामी प्लेयर्स नहीं है, लेकिन वो कभी भी अपसेट कर सकते हैं। प्रोफेशनल हैं, बहुत समय से प्रोफेशनल क्रिकेट खेल रहे हैं, तो उनको इतना आसानी से हाका नहीं जा सकता। लेकिन तीन सौ से अधिक रन चेस करेंगे मीनाक्षी, ये कोई नहीं सोच सकता। कल के मैच में तीन सौ बनते ही कम से कम अस्सी परसेंट मैच भारतीय टीम के पाले में आ गया था, लेकिन तीन सौ रन आयरलैंड चेस कर देगा वही वेस्ट इंडीज के खिलाफ, ये बहुत अचंभा है सभी के लिए।
जी जी बिल्कुल, और बड़ी जीत है ये आयरलैंड के लिए, बड़ा उलटफेर यहाँ वर्ल्ड कप में देखने को मिला, जहाँ तीन सौ रन का स्कोर जो है वो चेस किया आयरलैंड ने और वेस्ट इंडीज जैसी टीम को हराया। दो बार की विश्व चैंपियन रही है वर्ल्ड कप की। एक